Shree Shivay नमस्तुभ्यम। सावन महीने की दसवीं, एकादशी और द्वादशी अर्थात त्रयोदशी तिथि जो कि मिक्स है इस बार, अपने आप में अद्भुत है और विशेष हो रही है। इन तीन तिथियों के सर्वश्रेष्ठ उपाय आपको बताना चाहूँगी। जब भी आपको समय मिले इन तीन तिथियों में आप कर लीजिएगा, निश्चित ही भाग्य को लेंगे, दुर्भाग्य आपका दूर होगा और सब सुख आपको स्वतः ही मिलना आरंभ हो जाएगा। सबसे पहले बताते हुए चलूं, दसवीं तिथि के दिन जो सावन महीने की है वह तीस अगस्त को है। इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहा है जो कि अपने आप में अद्भुत है। इस दिन अगर उपाय करते हैं तो जल्दी फलित होते हैं। इसके बाद एकादशी सावन महीने की इकतीस अगस्त, इकतीस जुलाई के दिन पड़ने जा रही है। इसके बाद जो प्रदोष व्रत होगा वह द्वादशी और त्रयोदशी तिथि एक ही दिन है, तो ऐसे में एक अगस्त 2024 को त्रयोदशी का व्रत किया जाएगा अर्थात प्रदोष का व्रत किया जाएगा। अब आरंभ करते हैं उपाय जानना। मेरे साथ आप सभी भी कमेंट्स बॉक्स में Shree Shivay नमस्तुभ्यम लिख दीजिए। सबसे पहले दसवीं तिथि का उपाय बताना चाहूँगी और इसके बाद जो दसवीं तिथि का दूसरा उपाय है वह एकादशी, दसवीं और द्वादशी तीनों में आपको करना है, लाभ मिलेगा। सबसे पहले जो दसवीं तिथि पर उपाय किया जाता है, गुरुजी कहते हैं सिर्फ सावन महीने में आप कर सकते हैं। आपके पास ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने भी शमी के पत्ते आपको मिल जाए तो दसवीं तिथि के दिन इनकी महत्वता बहुत अधिक कही गई है। गुरुजी कहते हैं एक जल का लोटा अपने साथ शिव मंदिर ले जाए या घर के मंदिर में कर लीजिए। कीचड़ है, माहौल इस तरह का है कि तमाम बारिश वगैरह आ जाती है, तो अपना ध्यान रखिएगा। तो एक पूजा की थाली में गोलबत्ती का घी का दीपक रख लीजिए और एक कटोरी में शहद रख लीजिए, जल का लोटा रख लीजिए और चले जाइए महादेव के मंदिर में। सबसे पहले शिवलिंग पर जल का अभिषेक करें, तत्पश्चात आवश्यक रूप से गोलबत्ती का घी का दीपक लगा दीजिए। अब इसके पश्चात आप सभी को शहद में डुबा डुबा कर जो शमी का पत्ता है वह शिवलिंग पर चढ़ाना है। इसके साथ ही आपको चढ़ाना किस तरह की है ताकि आप शिव श्रृंगार कर सके। गुरुजी कहते हैं सावन महीने की दशमी पर जो भी शिव का श्रृंगार शमी के पत्ते में शहद में डुबाकर अगर शिव श्रृंगार कर देता है, मैंने स्क्रीन पर लगाया है कैसे करना है, आप सभी को तत्काल ही फल मिलना आरंभ हो जाएगा। गुरुजी कहते हैं महादेव प्रसन्न होते हैं शमी के पत्ते में शहद लगाने से, श्रृंगार करने से। और महादेव कहते हैं कि इस भक्त ने मेरा आज शमी के पत्तों का और शहद का विशेष श्रृंगार किया है, अब मैं इसके जीवन को सजा दूंगा, उज्जवल कर दूंगा। तो मंदिर नहीं जा सकते, घर पर करें। सावन महीने की दसवीं तिथि पर बहुत सुंदर फलों की आपको प्राप्ति होगी। हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, कर्ज है माथे पर चढ़ा हुआ है और विवाह की अड़चन है, संतान सुख नहीं है, तो सावन महीने की दसवीं पर करने का प्रयत्न करें, भाग्य खुल जाएगा। तो हमने बात कर ली प्रथम उपाय की। बढ़ते हैं दसवीं, एकादशी और द्वादशी पर किया जाने वाले उपाय की तरफ। तो आप सभी को जैसे मैंने बताया, गुरुजी कहते हैं घर में लगे कि पितृदोष की समस्या है तो गाय को एक चीज़ आपको खिला देनी है। कई बार प्रश्न आते हैं, दीदी हमारा उपवास है तो गौ माता को क्या हम एकादशी तिथि पर कुछ भी नहीं खिलाएंगे? तो आपको जो है प्रामाणिक जानकारी देते हुए चलूँ कि जो है आपका उपवास है, भगवान का उपवास नहीं है। भगवान को भी भोग लगाया जाता है, गौ माता को भी रोटी खिलाई जाती है। देखिए ये संसार चक्र है, यह कैसे चलेगा? आप तो फलाहार कर लेंगे, परंतु गौ माता को तो अन्न की आवश्यकता होती है, तो उन्हें आप रोटी खिला सकते हैं। आप यह जानकारी पंडित पुरोहित जिनसे, जिन्हें आप मानते हैं सच्चे ज्ञानी के स्वरूप में, उनसे शेयर कीजिएगा और यह ज्ञान आप प्राप्त कर सकते हैं। तो गौ माता को जरूर से रोटी खिलाइए, उन्हें भूखा नहीं रखा जा सकता। तो आप सभी को बताते हुए चलो, गुरुजी कहते हैं जब भी जो है एकादशी, दशमी और द्वादशी तिथि हो तो सोमक पितृ का नाम लेना है। किसका नाम लेना है? सोमक पितृ, जिनका गरुड़ पुराण में भी वर्णन आता है। तो सोमक पितृ का नाम लेकर आप सभी को गौ माता को कुछ भी मीठा रखकर, आपके घर पर शक्कर है, बूरा है, चीनी है या जो भी मीठा बना है, आप रोटी में रख लीजिए, सोमक पितृ का नाम ले लीजिए और गौ माता को तीन तिथियों में, तीनों में लगातार कर सकते हैं, दसवीं, एकादशी, द्वादशी। अगर एक दिन भी कर लेते हैं तो उत्तम फलों की प्राप्ति होती है, पूरा परिवार इससे सुख प्राप्त स्वतः ही कर लेता है। तो मैंने बात की आपके साथ दो उपाय की। कोई भी चीज़ समझ में ना आए कमेंट्स के द्वारा पूछ लीजिएगा। आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बढ़ते हैं तीसरे सरल से उपाय की तरफ। यह उपाय बहुत सरल है। गुरुजी कहते हैं अगर जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, बच्चे क्रोधी है, गलत संगत में है, पति भी यही करते हैं, चिड़चिड़ स्वभाव है और उनके नौकरी, विवाह और कहने का अर्थ है व्यापार इत्यादि की दिक्कत है, कुल मिलाकर परिवार में जिसकी भी समस्या है, दसवीं एकादशी के दिन आपको यह उपाय श्रेष्ठतम स्वरूप में करना चाहिए। देखिए, साल भर में जो भी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पाती है वह सावन महीने में होती है और यह सावन का महीना तो गुरुजी ने कह रखा है कई वर्षों की तपस्या के बाद प्राप्त हुआ है कि यह सावन से शुरू है और सावन सोमवार तक ही यह अंत के स्वरूप में हमें प्राप्त हो रहा है। तो इस महीने आपको छोड़ना नहीं है, घर पर ही करना है। शंभेश्वर महादेव का नाम लेना है तीसरे उपाय में, ठीक है। आपको इस उपाय को करने के लिए इकतीस बेलपत्र की आवश्यकता पड़ेगी। बेलपत्र नहीं है तो आप पुरानी जो शिव पर चढ़ी हुई है उन्हें धोकर भी काम में ले सकते हैं। शंभेश्वर महादेव का नाम लेकर इकतीस बेलपत्र, इकतीस चावल के दाने अपनी पूजा की थाली में रख लीजिए। अब आप जो व्यक्ति प्रभावित है जीवन में हारी, बीमारी, परेशानियों से, उसका नाम गोत्र बोलकर शिवलिंग पर थर्टी वन अर्थात इकतीस बेलपत्र, इकतीस चावल के दाने धीरे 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 शिवलिंग पर समर्पित करना शुरू करते हैं ना, तो शंभेश्वर महादेव की कृपा से उसके नवग्रहों की दशा सुदृढ़ होती है, रोग, कर्ज, संकट, पीड़ा से उसे मुक्ति मिलती है और हर स्वरूप में वह सुख प्राप्त कर लेता है। तो आप कोशिश करें।
यह उपाय आप दसवीं को भी कर सकते हैं, एकादशी को भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। मैंने शुरू में ही बताया तिथि के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है और दसवीं तीस जुलाई को पड़ेगी, इकतीस जुलाई को एकादशी है और एक अगस्त 2024 को प्रदोष का व्रत किया जाएगा और इसी दिन दसवीं तिथि भी रहेगी, ठीक है जी। यह बात हो गई सरल से उपाय की। अब इन तीनों तिथियों में गुरुजी तो दो तारीख को मासिक शिवरात्रि के दिन हम सभी को पार्थिव शिव पूजा कराएंगे ही। अगर आपकी कोई परिस्थिति विपरीत है, कहीं जाना पड़ गया है या शाम को सात बजे आपके बस का नहीं है, तो आप एकादशी के दिन शिववास है, अच्छी अवस्था में है, इस दिन भी आप सभी विशेष तौर पर पार्थिव शिव पूजा अपने घर पर कर सकते हैं। दसवीं तिथि के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग हो रहा है, इस दिन पार्थिव शिव पूजा कर सकते हैं। प्रदोष व्रत द्वादशी मिश्रित है तो इसकी तो परिकल्पना ही अद्भुत है, परम सुख इसे कहा गया है। तो प्रदोष व्रत के दिन भी आप पार्थिव शिव पूजा कर सकते हैं, इच्छा आपकी है। तो तीनों तिथियों में चार तिथि कुल मिलाकर मासिक शिवरात्रि दो तारीख की है, सावन शिवरात्रि, उस दिन भी आप पार्थिव शिव पूजा कर सकते हैं। साथ के साथ आप सभी इन दिनों में एकादशी हो गई, दसवीं हो गई, प्रदोष हो गया, शिवलिंग पर 108 कोई ना कोई वस्तु चढ़ाते हैं तो भाग्य खुल जाता है, राह खुलती है, रोग कर्ज संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाती है। बात कर लेते हैं अंतिम उपाय की, जो कि एकादशी के दिन किया जाता है, वह इस तरह से है। एकादशी के दिन आप हार रहे हैं जीवन में तो एक पात्र में जल ले लीजिए। जल में आप सभी आवश्यक रूप से थोड़ा गंगा जल मिला लीजिए, पांच बेलपत्र उसके अंदर डाल लीजिए। यह खास तौर पर एकादशी तिथि पर ही किया जाता है। पांच बेलपत्र गंगा के जल में अपने लोटे में डालने के बाद शिवलिंग के पास ले जाइए। थोड़ा जल नंदी बाबा के उठे हुए पैर में समर्पित कीजिए। बचे हुए जल को शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए और बची हुई सात बेलपत्र को भी शिवलिंग पर समर्पित कर देने से एकादशी व्रत को पूर्ण रूप से आप फल के स्वरूप में प्राप्त कर सकते हैं। तो यह सुंदर उपाय मैंने दशमी एकादशी के आपको बता दिए। बात कर लेते हैं प्रदोष व्रत की। जैसा कि आप जानते होंगे, गुरुजी कहते हैं जब भी प्रदोष व्रत पड़े अपने जल के लोटे में आप सभी को आवश्यक रूप से थोड़ा हरा मूंग डालना है, गुड़ का टुकड़ा, शमी का पत्ता और बेलपत्र डालकर Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहकर शिवलिंग पर चढ़ाने से प्रदोष व्रत का अद्भुत फल मिलता है। तो आप सभी को दशमी, एकादशी और द्वादशी और त्रयोदशी कुल मिलाकर प्रदोष व्रत के दिन श्रेष्ठ कार्य को करना है। भाग्य चमकेगा, हर तरफ से सुख पाएंगे, इस बात की गारंटी है। वीडियो से संबंधित कोई जानकारी चाहिए या कोई मुहूर्त इत्यादि की मुझसे बात करना चाहते हैं पर्सनल रूप से, तो आप मुझे कमेंट्स में जो है mrs_Joshi family नाम से सर्च कर कर मैंने उसमें अपना नाम और मोबाइल नंबर वगैरह भी दिया हुआ है उस चैनल पर, आप मुझसे ज्योतिष परामर्श ले सकते हैं।